Punjab में रविवार को छिटपुट घटनाओं के बीच निकाय चुनाव संपन्न हो गए। मतदान का समय शाम 4 बजे तक था, लेकिन जो लोग 4 बजे तक लाइन में लग गए थे उन्हें भी मतदान का मौका मिला। प्रदेश में कई जगह मारपीट की घटनाएं सामने आई। Tarantaran के कस्बा पट्टी के वार्ड नंबर 7 में नगर काउंसिल चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी और Congress पार्टी के समर्थकों के बीच झड़प हो गई। पुलिस ने समर्थकों को खदेड़ने के लिए लाठीचार्ज कर दिया। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता मनवीर सिंह ने आरोप लगाया कि पुलिस ने कांग्रेसी समर्थकों के इशारे पर लाठीचार्ज किया और गोलियां चलाई। मनवीर सिंह ने दावा किया कि पुलिस की गोली से वह जख्मी हुआ है और पुलिस के लाठीचार्ज से उसे गंभीर चोट लगी है। अबोहर के वार्ड नंबर 49 में फर्जी मतदान का विरोध करने पर जब प्रशासन ने सुनवाई नहीं की तो Akali Dal और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार पोलिंग बूथ से बाहर आ गए। वहीं भाजपा और Congress में झड़प हो गई। कुछ लोगों ने भाजपा के टेंट उखाड़ दिए और चुनावी सामग्री इधर उधर बिखेर दी। इससे माहौल तनावपूर्ण हो गया। मुक्तसर के कोटकपूरा रोड पर वार्ड नंबर 4 से Congress प्रत्याशी व काउंसिल के पूर्व वरिष्ठ उपाध्यक्ष यादविंदर सिंह यादव व उनके साथी सुधीर शर्मा पर जानलेवा हमला कर मारपीट की गई। देर रात वार्ड नंबर 18 में भी मारपीट हुई। इस मारपीट में भी कांग्रेसी जख्मी बताए जा रहे हैं। देर रात चुनाव से पहले थाना सिटी पुलिस ने रात 2 बजे के आसपास वार्ड नंबर 18 से अकाली प्रत्याशी टेकचंद बत्रा व उनके पुत्र को हिरासत में ले लिया। उन पर कांग्रेसियों के साथ मारपीट के आरोप हैं। Rajpura में Congress पर बूथों पर कब्जा करने का आरोप लगा है। आरोप है कि सभी पार्टियों के एजेंटों को बाहर निकालकर उनसे मारपीट की गई और मशीनों के बटन दबाए गए। बठिंडा में नगर निगम चुनाव के दौरान वार्ड नंबर 14 में फर्जी वोट डालने पहुंचे लोगों को पोलिंग स्टाफ ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया, लेकिन कुछ ही देर बाद उन लोगों को पुलिस ने छोड़ दिया। भाजपा के प्रदेश सचिव सुखपाल सिंह सरा ने राज्य के चुनाव आयोग को वित्त मंत्री मनप्रीत सिंह बादल के खिलाफ लिखित में शिकायत भेजकर कार्रवाई की मांग की है। जगराओं के वार्ड नंबर 3 में बाद दोपहर उस समय हंगामा हो गया जब जाली मतदान को लेकर कांग्रेसी आप और आजाद प्रत्याशी आपस में भिड़ गए। पुलिस को जैसे ही इस घटना की सूचना मिली वह तुरंत मौके पर पहुंचे और सभी को वहां से हटा दिया। Congress प्रत्याशी बलवीर कौर का कहना है कि आजाद प्रत्याशी ने वोट पर्ची के पीछे अपना चुनाव चिन्ह छपवा रखा था। इस वोट पर्ची को घर घर बांटा जा रहा है। वहीं कुछ बाहरी लोगों से जाली वोट डालने का भी काम कर रहे हैं। इस घटना की सूचना मिलने पर आप विधायक सर्वजीत कौर मड़ूके भी मौके पर पहुंची। होशियारपुर के गढ़दीवाला में किसानों ने भाजपा देहात के अध्यक्ष संजीव मिन्हास को घेर कर गाड़ी में तोड़फोड़ की। भाजपा का आरोप है कि उनके 2 प्रत्याशियों के साथ मारपीट की गई है। रोपड़ के वार्ड नंबर 14 में अकाली और कांग्रेसी समर्थक के बीच भिड़ंत हो गई।